दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना channel IND Hindi tech में। दोस्तों दूरसंचार विभाग के तरफ से एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है, जिसके मदद से आप ये जान सकेंगे कि आपके नाम से कौन-कौन से मोबाइल नंबर इस्तेमाल हो रहा है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे, पूरे डिटेल के साथ हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। आप लोगों को पता होगा कि किसी एक व्यक्ति के आईडी पर जो है मैक्सिमम नौ sim card ही चालू रह सकता है। ऐसे में आप लोग ये सोचते होंगे कि हम ये कैसे पता करें कि हमारे नाम से कौन-कौन से sim card है, कौन-कौन से नंबर का sim card है, क्या हमारा वो sim card है या फिर नहीं है, या फिर हमारा नंबर कौन-कौन सा है जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं और जो इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं वो कौन-कौन सा नंबर है हमारे नाम से चालू हुआ। तो ये आप काफ़ी आसानी से चेक कर सकेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप जो है इस वेबसाइट पर आ जाओगे, जो कि आप वेबसाइट लिंक देख सकते हो T A F C O P dot D G telecom dot G O V dot in. तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे T A F cop consumer portal वाले ऑप्शंस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर वेबसाइट जो है बहुत ही सिंपल तरीका से खुल जाएगा और यहाँ पर कुछ ज़्यादा एंटर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो हमने लिंक दिया है वो आपको डायरेक्टली यहीं पर लेकर आएगा। देखिए दोस्तों, ये जो पोर्टल है वो फ्रॉड और स्पैम पर लगाम लगाने के लिए लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पर आप लोग चेक करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा अपना। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप लोगों का जो मोबाइल नंबर होता है वो aadhaar card से लिया हुआ होता है और वो जो है आप कोई एक मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करोगे और ओटीपी रिक्वेस्ट वगैरह करोगे तो ये सारा लिस्ट आपको नज़र आ जाएगा। लेकिन दुखी की बात ये है दोस्तों कि अभी जो है सारे जगह ये काम नहीं कर रहा है। देश भर में कुछ ही ऐसे जगह है जहां पर ये काम कर रहा है। अगर आप बिहार के निवासी हैं तो बिहार के नंबर पर ये काम नहीं करेगा। तो ये आप लोग चेक कर लेना कि आपके एरिया में ये काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। अगर काम नहीं कर रहा है तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। धीरे धीरे करके जो है पूरे भारत के लोग जो है चेक कर सकेंगे, सभी स्टेट के लोग चेक कर सकेंगे। यहाँ पर हमने मोबाइल नंबर डाल दिया है। उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। रिक्वेस्ट ओटीपी पर हमने क्लिक किया, यहाँ पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, आप लोगों को थोड़ा सा इंतजार करना है। अगर ओटीपी रिसीव नहीं होता है थोड़ा देर तक तो आप यहाँ पर रिसेंड लगा सकते हैं, रिसेंड ओटीपी पर क्लिक कर सकते हैं तो फिर से ओटीपी भेजा जाएगा। तो हमारे पास ओटीपी आ चुका है, हम यहाँ पर ओटीपी दर्ज करते हैं। उसके बाद वैलिडेट के ऊपर क्लिक करते हैं।
अब वैलिडेट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा जो है कोई भी नंबर नहीं बताया गया है, जो कि आप देख सकते हैं जीरो नंबर बताया गया है। इसका मतलब है कि हमारे इस एरिया के लिए जो है अभी ये पोर्टल काम नहीं कर रहा है। तो जो पोर्टल आपके एरिया के लिए काम नहीं करेगा, जिस स्टेट के लिए काम नहीं करेगा, उनको जो है कुछ इसी प्रकार के इंटरफेस नज़र आएंगे। और जिस स्टेट में काम कर रहा होगा यहाँ पर जो है पूरा लिस्ट आ जाएगा। आपके नाम से जितने भी sim card चालू रहेंगे वो यहाँ पर पूरा लिस्ट आ जाएगा। उसके बाद आपको नंबर भी बताया जाएगा, लेकिन नंबर जो है पूरा नंबर आपको नहीं बताया जाएगा, जो कि यहाँ पर फर्स्ट के दो डिजिट आपको नजर आएंगे और लास्ट के चार डिजिट आपको नजर आएंगे। यहाँ पर अगर आप जो है उस sim card को, उस नंबर को इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप यहाँ पर रिपोर्ट कर सकते हैं। बस आपको नंबर के आगे जो है टिक आउट करना पड़ेगा बॉक्स में और उसके बाद आपको रिपोर्ट करना होगा। रिपोर्ट करने के बाद ये जो सरकार है वो छानबीन करेगी कि आपका ये नंबर जो है कहाँ पर चालू होता है और आगे का कार्रवाई वो कर लेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो पोर्टल है वो रिसेंटली में लॉन्च किया गया है, इसलिए मैंने आपको डिटेल में वीडियो बनाकर दे दिया है कि दूरसंचार विभाग की तरफ से ये पोर्टल लॉन्च किया गया है और आप लोग अपने एरिया में चेक कर लीजिएगा। अगर नहीं काम कर रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, धीरे धीरे करके जो है इसकी रेंज बढ़ाई जाएगी और पूरे देश के लोग जो है चेक कर सकेंगे। फिलहाल ये जो है ट्रायल के रूप में समझो कि उतारा गया है और धीरे धीरे करके कुछ ही स्टेट में ये दिया गया है। तो यहाँ पर हमने इस वीडियो में डिटेल में जानकारी दे दिया है। आशा करेंगे आपको यह video pasand aaya होगा। video pasand aaya हो तो video को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए चैनल को जरूर subscribe करिएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।